जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Goal Indian Army में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको SSB के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि SSB क्या है, इसका क्या काम होता है और इसका गठन कब किया गया था, इसमें कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं और आप इसे कैसे Join कर सकते हैं, इसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है और इसका ट्रेनिंग पीरियड क्या होता है, इन सभी के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम आपको अपने चैनल पर Indian Army और सभी पैरामिलिट्री फोर्सेस से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही प्रोवाइड कराते हैं, जिससे आपको Indian Army और पैरामिलिट्री से जुड़ी सभी इन्फॉर्मेशन सही समय पर मिलती रहें। और बहुत से कैंडिडेट इन फोर्सेस में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो इससे उन कैंडिडेट्स को भी बहुत हेल्प मिलती है। तो दोस्तों, इसीलिए आज की यह वीडियो SSB के ऊपर होने वाली है। SSB के बारे में आपको आज की वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पर इसी तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियोस बनाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, SSB यानी कि Sashastra Seema Bal, यह एक पैरामिलिट्री फोर्स होती है। आपने कई बार इसका नाम भी सुना होगा, लेकिन आप SSB के बारे में अच्छी तरह से नहीं जानते हैं कि ये क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है और यह गृह मंत्रालय यानी कि होम मिनिस्ट्रियल के अंतर्गत आती है। और इस पैरामिलिट्री फोर्स का काम भारत नेपाल बॉर्डर और भारत भूटान बॉर्डर की सुरक्षा करना होता है। यानी कि भारत नेपाल बॉर्डर से ड्रग्स की स्मगलिंग की जाती है और जो हथियार होते हैं, जो आतंकियों द्वारा तैयार किए गए हथियार होते हैं, उनकी भी वहां से स्मगलिंग की जाती है। भारत और भूटान बॉर्डर से भी इसी तरह की वारदात होती रहती है और आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए इस फोर्स का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अगर बात करें इस फोर्स की स्थापना की, तो SSB की स्थापना उन्नीस में की गई थी। उन्नीस सौ बासठ का जो भारत चीन का युद्ध हुआ था, उसके बाद अगले साल से ही इस फोर्स की स्थापना की गई थी। और इस फोर्स का मुख्य उद्देश्य भारत नेपाल बॉर्डर और भारत भूटान बॉर्डर की सुरक्षा करना होता है। और अगर बात करें इसके मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय दिल्ली में है। तो दोस्तों, ये था कि SSB क्या है और इसका काम क्या होता है। अब बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं। तो इसमें कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल की पोस्ट नॉर्मली होती है और इसमें अलग से एसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर और इसी तरह की और भी सभी पोस्ट होती हैं, जैसा कि और सभी फोर्स में होता है। तो इन सभी की भी वैकेंसी इसमें रेगुलर निकलती रहती हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आप SSB में कांस्टेबल कैसे बने। दोस्तों, सबसे पहले एसएसबी कांस्टेबल में भर्ती होने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं। तो अगर सबसे पहले एज की बात करें तो इसमें आपकी एज 18 से 23 साल के बीच होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर हाइट की बात करें तो मेल कैंडिडेट की हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट की हाइट एक सेंटीमीटर होनी चाहिए। और अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर किसी भी नॉर्थ ईस्ट रीजन से बिलोंग करते हैं तो आपको हाइट में रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट एक सेंटीमीटर होनी चाहिए और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। दोस्तों, ये केवल उन्हीं के लिए है जो नॉर्थ ईस्ट रीजन से बिलोंग करते हैं या फिर जो एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको टेंथ पास होना चाहिए, यानी कि इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको टेंथ पास मांगी गई है। अगर आपने किसी भी बोर्ड से, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से टेंथ पास की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर इसमें चेस्ट की बात करें तो इसमें आपको मिनिमम 77 सेंटीमीटर चेस्ट होनी चाहिए और उसमें 5 सेंटीमीटर का फुलाव भी आना चाहिए। दोस्तों, ये तो आपको पता ही होगा कि चेस्ट केवल मेल कैंडिडेट की ही नापी जाती है, फीमेल कैंडिडेट की चेस्ट मेजरमेंट नहीं किया जाता। दोस्तों, ये तो था इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं कि कब क्या होता है। दोस्तों, मैं आपको एसएससी जीडी के थ्रू जो एसएसबी की वैकेंसी आती हैं उसका सिलेक्शन प्रोसेस बताने वाला हूं, क्योंकि ज़्यादातर वैकेंसी एसएससी जीडी के थ्रू ही निकलती हैं। दोस्तों, एसएससी जीडी के थ्रू जो एसएसबी की वैकेंसी निकलती हैं उसमें सबसे पहले आपको इसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म को अप्लाई करना होगा। जब आप उसके फॉर्म को अप्लाई कर देंगे तो कुछ दिन बाद आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और इसमें सभी कैंडिडेट के एडमिट कार्ड आते हैं, यानी कि जितने भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करेंगे सभी के एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। जब आपके एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो उससे पाँच से सात दिन बाद आपका रिटन एग्ज़ाम होता है। आपके रिटन एग्ज़ाम में चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें जीके, मैथ, रीजनिंग और हिंदी या इंग्लिश से क्वेश्चंस होते हैं। इन चार सब्जेक्ट से आपके 25-25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं और 100 क्वेश्चन को करने के लिए आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाता है और साथ में इसके आपके वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी रहती है। दोस्तों, अगर आप इसके रिटन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपकी रनिंग कराई जाती है। मेल कैंडिडेट को 5 किलोमीटर की रनिंग लगानी होती है, जिसके लिए आपको 24 मिनट का टाइम दिया जाता है। और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको 1600 मीटर की रनिंग साढ़े आठ मिनट में लगानी होगी, यानी कि 8 मिनट 30 सेकंड में आपको 1600 मीटर की रनिंग कंप्लीट करनी होगी। दोस्तों, जब आप इसके रिटन एग्ज़ाम और फिजिकल को क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाता है, यानी कि इसमें आपका पूरी बॉडी का चेकअप किया जाएगा, पूरी बॉडी की बिल्कुल बारीकी से जांच की जाएगी। अगर आप देखना चाहते हैं कि एसएसबी में मेडिकल कैसे होता है तो मैं कुछ ही दिन में आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा, आप वहां से जाकर आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों, जब आप इन तीनों चीज़ों को क्वालिफाई कर लेंगे तो उसके बाद आपकी एक मेरिट लिस्ट बनेगी। अगर आप उस मेरिट लिस्ट में आ जाते हैं और आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है।
इसमें आपको बावन हफ्तों की ट्रेनिंग कराई जाती है, यानी कि बावन वीक की ट्रेनिंग आपको कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद ही आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। जब आप बावन हफ्तों की ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद आपको एक महीने की छुट्टी दी जाएगी और एक महीने बाद आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। दोस्तों, बहुत से कैंडिडेट इसकी सैलरी के बारे में भी पूछ रहे थे कि सर इसकी सैलरी क्या रहती है। तो मैं आपको बता दूं कि एसएसबी कांस्टेबल की सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक रहती है। यानी कि जब आप ज्वाइनिंग करेंगे तो आपको सबसे पहले इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये दिए जाएंगे और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता चला जाएगा तो आपकी सैलरी इंक्रीज़ होती चली जाएगी। अगर बात करें कि इसकी ज्वाइनिंग कहाँ पर होती है, यानी कि जब आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे तो इसकी ज्वाइनिंग कहाँ पर की जाएगी। जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि एसएसबी का काम भारत नेपाल बॉर्डर और भारत भूटान बॉर्डर की सुरक्षा करना होता है, तो इनकी ज्वाइनिंग भारत नेपाल बॉर्डर पर और भारत भूटान बॉर्डर पर ही की जाती है। इससे अलग एसएसबी की ज्वाइनिंग नहीं की जाती। दोस्तों, अगर आप फोर्स में जाना चाहते हैं, अपना कैरियर आप Indian Army या पैरामिलिट्री फोर्स में बनाना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट रहते हैं जो Indian Army के फिजिकल को क्वालिफाई नहीं कर पाते, तो उनके लिए काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आप एसएसबी की तैयारी करें, क्योंकि इसमें फिजिकल इतना हार्ड नहीं होता, बस आपको रिटन एग्ज़ाम में थोड़ी मेहनत करनी होती है। अगर आप इसके रिटन एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपका फिजिकल भी हो जाएगा और अगर आप मेडिकली फिट होंगे तो आपका सिलेक्शन इसमें हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको एसएसबी के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी लेनी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आपको यह वीडियो कैसी लगी इसके लिए भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। दोस्तों, मुझे लगता है कि अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो आपने लाइक तो कर ही दिया होगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया होगा। और दोस्तों, मैं आपको एक बार धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आप सभी की वजह से हमारे चैनल ने एक बहुत ही बड़ा आंकड़ा छू लिया है। हमारे चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर्स फैमिली हो चुकी है, जिसके लिए भी मैं आपको दिल से धन्यवाद देता हूं। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।